Hello everyone, welcome to our channel omilights once again. कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही एक एक ऐसा आइटम था जो कि मेरी बकेट लिस्ट में बहुत टाइम से कहते हैं ना कि पेंडिंग था, मैं बहुत टाइम से उसको लेना चाहती थी, तो आज मैंने वो ख़रीद लिया है। तो मैं चाहती हूँ उसको मैं आपके साथ review करूँ, उसको अनबॉक्स करूँ और आपको बताऊँ कि इसके क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं। जी, तो हम बात कर रहे हैं HotGlueGun की। देखिए, तो मैंने ये ख़रीदा है क्राउन का और इसका मॉडल नंबर 8010 है। तो ये इसके थ्री फीचर्स दिखाएँ, long lasting, superior quality, heavy duty. तो इसको अगर मैं येलो कलर का मैंने ख़रीदा है, एक्चुअली इसके दो ऑप्शंस और थे, तो मुझे ये कलर ज़्यादा पसंद आता है तो मैंने ख़रीदा। तो ये मैंने यूज़ किया अपने आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए। मैं इसको यूज़ तो काफ़ी टाइम से करना चाहती थी बट मैं ख़रीद नहीं पाती थी क्योंकि मैं ऑनलाइन प्रेफर नहीं करती हूँ और कोरोना के कारण मार्केट बंद थी। तो अभी आज ही मैं गई हूँ मार्केट और मैंने ये ख़रीदा है। इसको मैं यूज़ करूँगी अपने DIY articles के लिए या फिर वीडियोस के लिए, आपके साथ शेयर भी करूँगी मैं डेफिनेटली। इसमें देखिए ट्रिगर होता है, ट्रिगर को प्रेस करके आपको इसमें जब ये हॉट हो जाता है एनफ तो इसके अंदर जो हम लोग इसकी स्टिक डालते हैं, ग्लू स्टिक, तो वो फिर वैक्स जो होता है वो मेल्ट होके आता है। तो ये ट्रिगर उसके लिए होता है। और साथ में इसमें जो स्टैंड दिख रहा है, अभी मैंने इसे ओपन किया था, ये बाय डिफ़ॉल्ट इसमें अटैच्ड होता है। कई ग्लू गन्स में क्या होता है अलग से मिलता है। इसके दो ऑप्शंस हैं, इन एंड आउट। एक सिक्सटी वाट का है, हंड्रेड वाट का है। तो यानी कि अगर आप लो टेम्परेचर करना चाहते हैं तो सिक्सटी वाट प्रेस करिए, अदरवाइज़ आप हंड्रेड वाट का यूज़ कर सकते हैं। ये प्लेस होल्डर है आपको गन स्टिक डालने के लिए, ग्लू स्टिक डालने के लिए। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ग्लू स्टिक कैसे डालना है। ये मार्केट में आपको मिल जाती हैं, वैसे तो ये टेन रुपीज़ का सिंगल मिलता है, बट मैंने हैंड टेन खरीदी थी तो उन्होंने मुझे आ, मतलब उन्होंने मुझे उसके साथ एक फ़्री दे दी। हंड्रेड रुपीज़ की मैं टेन लेकर के आई हूँ। ग्लिटरिंग में भी मिलती है आपको, शाइनिंग वे में जो होती है, बट मैं ये सिंपल प्लेन लेके आई हूँ। मैंने कहा सो थोड़ा सा पहले अपना हाथ साफ़ कर लूँ। तो इसका ये होता है कि जब आप एक स्टिक डालते हैं और जो पहली वाली स्टिक जैसा हाफ रह जाती है तो आपको इसमें दूसरी स्टिक डालनी ही पड़ती है ताकि वो प्रेस करके पहली वाली आगे मूव करे। तो देखिए इसमें प्लग इन कर लिया है। इसमें अब मैं बताती हूँ कितना इसमें टाइम लगा है, कितना टाइम लगता है इसमें। नॉर्मली नॉर्मली इसमें बॉक्स में लिखा आता है कि फोर टू फाइव मिनट्स होते हैं। ये देखिए इंडिकेशन लाइट भी ब्लिंक हो रही है, it shows कि ये हॉट हो रहा है। तो नॉर्मली चार पाँच मिनट लगता है इसको गर्म होने में प्रॉपरली, और जब तक ये अच्छे से गर्म नहीं हो गई, वैक्स जो स्टिक्स हमने डाली है वो मेल्ट नहीं होगी, और जब तक मेल्ट नहीं होगी तो वो एज एन गुड एडहेसिव काम नहीं करेगा। तो देखिए ये मेल्ट हो रहा है।
हाँ, ये मेल्ट होने के बाद मेरे घर में एक लिड था, एक डिब्बे का ढक्कन था जो कि थोड़ा ब्रेक हो गया था। मैंने सोचा चलो उसको करूँ। तो ये काफ़ी पुराना है, just for R and D purpose मैंने इसको यूज़ किया है। तो मैंने इसके बीच में वैक्स लगा दिया इस तरह से, क्योंकि काफ़ी गर्म हो गया था तो वैक्स आराम से निकल रहा है। तो वैसे इसमें तो है कि जब ये सूख जाएगा ऊपर वाइट वाइट तो शो होगा, बट ये क्योंकि चिपक तो जाएगा आराम से वैसे। तो इसको मैं अभी साइड में रख दूँगी और इसको थोड़ा सा टाइम लगाऊंगी ताकि ये सूख जाए। उसी तरह से मेरे पास कुछ बीड्स पड़ी थी, देखिए मैंने इसको बीड्स को कनेक्ट करके हम एक प्रॉपर नेकलेस या ब्रेसलेट भी बना सकते हैं। जैसे मैं इस बीड के चारों तरफ ये लगा दूँगी और इसको मैं दूसरी बीड के साथ कनेक्ट कर दूँगी। मैंने वाइट एंड येलो लगाई है। इस तरह से आप किसी भी तरह की कोई भी बीड को आप कनेक्ट कर सकते हैं और एक ब्यूटीफुल नेकलेस या फिर अपना ब्रेसलेट बना सकते हैं। तो इतने टाइम की जो मेरी विश थी एक HotGlueGun ख़रीदने की, वो आज मेरी पूरी हुई है और आज मैं I am very very happy. मैं इसके साथ स्टिक्स भी लेकर के आई हूँ और इसके साथ मैं अच्छे से आर्ट एंड क्राफ्ट कुछ करूँगी, देखती हूँ क्या करती हूँ मैं। तो मुझे बहुत अच्छी लगी, इसके फ़ीचर्स अच्छा है, इसमें ब्लिंकिंग भी शो हो रही है कि ये काम कर रही है, इसमें ऑप्शंस भी सिक्सटी हंड्रेड वॉट के लिए। So thanks for watching this video.